Two parallel wire in the space are ten centimetre apart each other. अब देखो स्पेस है ये वाला और टू पैरेलल वायर है, ये पैरेलल वायर है और उनके बीच का सेपरेशन टेन सेंटीमीटर है। चलो obviously two parallel wires are 10 centimeter apart each other carrying current 10 ampere in the same direction. Same direction में दोनों में करंट फ्लो हो रहा है और उस करंट की जो वैल्यू है बच्चों वो बेसिकली 10 एम्पियर है। आप आराम से निकाल सकते हो। The force exerted by one and other per metre length, मतलब एक यहाँ पे जो फोर्स एक दूसरे पर फोर्स लगाते हैं वो एक अट्रैक्टिव फोर्स है, ये हमें पहले से ही पता है। ये एक अट्रैक्टिव फोर्स है, दोनों के एक दूसरे पे एक अट्रैक्शन फोर्स निकालते हैं। स्टैंडर्ड रिजल्ट है, हमें याद है, ठीक है, नहीं याद है आप कर सकते हो, निकाल सकते हो अगर कभी भूल जाओ तो। तो ये तो कभी सही नहीं होगा, ये कभी सही नहीं है, या तो ये सही है या तो ये सही है। तो हमें force experience per unit length निकालना है। पहले तो फार्मूला लिख लो, force experience per unit length क्या होता है, म्यू नॉट फर्स्ट में current I one I two divided by two pi D, ये ये एक दूसरे पे फोर्स लगता है। तो इसकी मैग्नीट्यूड भी हमें निकालना पड़ेगा। तो मैग्नीट्यूड निकालने के लिए ये सारी वैल्यू रख दो। चलो तो म्यू नॉट की वैल्यू रखो फोर पाई इंटू टेन की पावर माइनस सेवन और मल्टीप्लाई कर दें आई वन आई टू, मतलब ten multiplied by ten ampere current है, और टू यहाँ और पाई यहाँ से पहले से आ रहा है, और इनके बीच का सेपरेशन कितना है, टेन सेंटीमीटर है, टेन सेंटीमीटर टेन की पावर माइनस टू मीटर। तो ये वाली जो चीज़ है, पाई ने पाई को ख़त्म कर दिया और एक ये टू टाइम्स इसको ख़त्म कर दिया, और यहाँ से एक टेन ने एक टेन को ख़त्म कर दिया, और ये ऊपर गया तो टेन की पावर थ्री बच गया, और थ्री में एक घट गया तो फोर हो गया, मतलब टू इंटू टेन की पावर माइनस फोर न्यूटन एक अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा। मतलब सी ऑप्शन सही है, ये गलत है, ठीक है।